तो दोस्तो आ गया हूँ मैं आपके लिए एक और वीडियो लेके और इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूँ कि BCCI के क्रिकेट च्रायल कौन-कौन से शेहरों में होने जा रहे हैं इस साल जी हाँ अगर हालात सही रहे तो इस साल होंगे अब कौन से शेहरों में होने वाले हैं कौन से स्टेट में उसके बारे में जानकारी दूँगा वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी र्क्वेस्ट है इस वीडियो को लाइक कर दीजे चैनल को सब्सक्रायब कर देना आपको यहाँ पर क्रिकेट के यूड़े हर अपडेट मिल जाते हैं तो सब्सक्रायब करना तो बनता है तो मैं आपको सबसे पहले य पर देशन होए थे चंडीगड में भी होने के पूरे चांसे और अपडेट भी आई है कि चंडीगड में होंगे उत्ता परदेश के में शेरों के अंदर लखनव कानपूर और फरीदाबाद पिरागराज यहां पर होने के पूरे चांसे अब छोटे योड़े डिस्टिक हैं तो वहाँ पर भी होने के पूरे आशार है वेस्ट बेंगाल के अंदर भी हो सकते हैं ट्राइल अब वेस्ट बेंगाल के कौल्गत्ता के अंदर बहुत ज़ہा चांसेस है कि स्टेट लेवल ट्राइल हो उसके बाद में अगर हम बात करे टमिल लाडु के अंदर तो चैन्ने पूरे चांसे यह कूझे हैं अगरे अगर सब्सक्राइं थोड़ा उपर की यानिकी उत्राखंडगी तो उत्राखंड के अंदर उसकते हैं तो धेरादून के अंदर तो है कि इस मही इस साल होने जा रहे हैं तो ये कुछ चैर हैं जहां की में को अपडेट मिली है कि इस साल होने के पूरे चांसिस है अगर हालात सही रहे तो अब और भी किसी शेयर के अंदर होने वाले होंगे उसकी अपडेट हमें नहीं मिले होगी तो sorry अगर आपके share का हमने नहीं बताया तो क्योंकि मैं हर share को अभी ऐसे personally call करके पूछ नहीं सकता मैंने इनको personally call करके पूछाय कोई कि बहुत जाँ डिमारी थी यूटूब पे तो इनको नहीं ने बताया है कि chances हैं कि इस साल हो सके अगर हालात सही रहे तो और अगर हम relation का idea लेकि चले तो registration हो सकते हैं September से October तक जी हाँ दोस्तों September से October तक रेशन ओपन हो सकते हैं और अगर सब कुछ सही रहा तो November में च्राइल शुरू हो जाएंगे तो मैं आपको यह विदा दू कि आप प्लीज घर में रहिए सेव रहिए कोरोना वायस से क्योंकि अगर थर्ड वेब आ गई अक्टूबर तक जो अन्वान लगाया जा रहा है साइंटिस्ट का तो क्रिकेट चायल मुश्किल हो जाएगा इस सेशन का जैसे 2020 में डिले डिले होते होते कैंसल कर दी गए तो इस साल भी ऐसा ना हो इसलिए कह रहा हूं कि भाई कोरोना वायस की थर्ड बेब ना आए मैं तो यह आशा कर रहा हूं अब यह तो उस पर डिवेंड करता है कि आएगी या नहीं आएगी तो आप तो सेफ रहिए अपनी प्रैक्टिस को जारी रखिए अब जो होगा वो देखा जाएगा मैं भी जानता हूं मैं भी आपकी तरह प्लेयर हूं मेरी भी मैं नहीं तो यह मैं थोड़ा सऐी म लगा तो भाई मैं आपको यह बतना चाहता हूं कि जो प्रावेट क्रिकेर्ट होते हैं उनका में किसी इन रही नहीं करता हो कि प्रावेट लीग सild fosse टिए उनका मोटो यह होता है कि उनको आपको क्रिकिट खिलाना है चाहिए मैचिस कराने है उसके बाद में आपको स्पांश्शिप देना है पिर एक और बार बार बूसाइब चाहिए उनसी होता है इंडिया के अंफ एतर खुड़ाना लेवल पे इस फ्यर्थी तो Jeanne उनको international matches भी handle करने होते है, national matches भी, tournaments भी, तो उनका सिर्फ ये मोटो नहीं है, उनको सिर्फ trials कराने है, इसलिए trials delay होते हैं, और जब भी trial कराएंगे, वो पूरी safety के साथ ही कराएंगे, उनको देख के चलना पड़ता है, कि हम trial कराएंगे, तो पूरी safety के साथ ही हो, क्योंकि जो भीड़ खटा नहीं कर सकते हैं, क्योंकि coronavirus के case अभी अभी कम होए है, वो एकदम से भीड़ खटा नहीं कर सकते हैं, तो जो private leagues की बात करें, तो मैं आपको बताई दिया, कि उनका motto यह होता है, कि उनको बारवा cricket trial कराने हैं, league matches कराने हैं, और उनको sponsor करने हैं, उनको भी business करन कराने होते हैं, वो busy भी होते हैं, और उनको पूरा safety के साथ में चलना होता है, इसलिए वो ऐसे critical situation में trial ना कराकर delay करा देते हैं, so I hope आपको आपके जवाब मिल गया होगा, तो अगर आपको trials के लिए update रहना है, तो चैनल को subscribe कर देना,